बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome हो गया आप सभी का हमारे पार्ट 7 में। और आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे 3PL services के बारे में कि ये क्या होती हैं, कौन सी कंपनीज बेस्ट रहने वाली हैं और हम ये क्यों यूज कर रहे हैं। सब कुछ आपको डिटेल में बताऊंगा। और इसके अलावा हम बात करेंगे प्रेप सेंटर के बारे में। प्रेप सेंटर क्या होता है, ये समझ लो उसका भाई है और इनके काम करने का तरीका सेम है, हर चीज सेम है। आगे चलकर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आप लोगों को नहीं पता कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, ये चल क्या रहा है, सिंपल से इधर आप लोगों को हमारी प्लेलिस्ट शो हो रही होगी। प्लेलिस्ट है Shopify international course 2024। अगर आप लोग इंटरनेशनली काम करना चाह रहे हो, पाकिस्तान में बैठकर या किसी भी मुल्क में बैठकर बिजनेस करना चाह रहे हो, तो आप लोग हमारी ये प्लेलिस्ट ज्वाइन कर सकते हो। आपने हमारे चैनल पर जाके प्लेलिस्ट में जाना है, आपको ये प्लेलिस्ट मिल जाएगी Shopify International 2024 की, ज्वाइन कर लेना। स्टेप बाय स्टेप आपका भाई लेकर चल रहा है, अकाउंट क्रिएट करने से लेकर एट the end आपने अपना प्रॉफिट कैसे बनाना है, सारी चीजें डिटेल में हम लोग सीख रहे हैं। सो गाइस, वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो, वीडियो को लाइक करो और चैनल पर नए हो, पहली बार टपक पड़े हो, ये चेहरा अगर देख रहे हो पहली बार, तो सब्सक्राइब कर लो, साथ नोटिफिकेशन में लाजमी ऑन करना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। फिर विदाउट वेस्टिंग टाइम जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात कर लेते हैं what is 3PL, या ये प्रेप सेंटर आप बोल रहे हो, इसका मतलब क्या है, हमें तो समझ नहीं आ रही कि ये क्या चीज है। पहले नंबर पे 3PL का मतलब है थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स, मतलब कोई थर्ड पार्टी कंपनी आप यूज कर रहे हो जो कि आपके लॉजिस्टिक्स को मैनेज करे, या हम प्रेप सेंटर भी इसको बोल सकते हैं। दोनों का काम सेम ही है, आपने कंफ्यूज नहीं होना, बस नाम अलग अलग है। इसका मतलब ये है कि आप पाकिस्तान में लेट से मान के चलते हैं बैठे हो और आपने uk की मार्केट में काम करना है। अब ना तो आपके पास उधर वेयर हाउस है, ना आपके पास कोई इस तरह का बंदा है जो कि ये सारी चीजों को मैनेज करे, आपके कुरियर्स वगैरह को, आपकी पैकिंग को, आपकी लेबलिंग को, ये सारे काम के लिए आपके पास बंदा नहीं है और ना ही आप पाकिस्तान में बैठ के कर सकते हो। तो उसके लिए आप लोग कुछ कंपनीज हैं, 3PL companies हैं, जिनको आप हायर करते हो जो कि आपकी ये सारी चीजों को मैनेज करते हैं। उनमें आप वेयर हाउसिंग भी आपको देखने को मिलती है, आप अपना स्टॉक जो है वो उधर रखवा सकते हो। सेकंड नंबर पे लेबलिंग होती है, वो आपके स्टॉक पे लेबल करते हैं, उसको रीपैकिंग करते हैं। एक तो पैकिंग जो होके आती है बाय डिफॉल्ट वो तो होती है, लेकिन उसको रीपैक करते हैं वो। उसके बाद क्या करते हैं, वो आगे अपने कुरियर के थ्रू जो भी उनके पास कंपनीज होती हैं वो आपका पार्सल आपके कस्टमर को भिजवा देते हैं। तो ये चीजें होती हैं, इसको कहते हैं 3PL third party logistics, या मैं बात करूं प्रेप सेंटर्स। अच्छा, इधर एक चीज अपने माइंड में सेट कर लो, काफी ज्यादा लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे इधर। अगर तो आप लोग ड्रॉप शिपिंग कर रहे हो तो then आप लोग थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स का यूज नहीं कर सकते, ना ही प्रेप सेंटर का यूज कर सकते हो, क्योंकि ये उन लोगों के लिए है जो व्हाइट लेबल कर रहे हैं, जो प्राइवेट लेबल कर रहे हैं, जिनके पास माल पड़ा हुआ है, स्टॉक पड़ा हुआ है, वो अपने वेयर हाउस में रखवाएंगे, इनके पास माल रखवाएंगे, आगे शिपिंग करवाएंगे। तो आप लोगों ने इस चीज को मिक्सअप नहीं करना, ये चीज ड्रॉप शिपिंग वालों के लिए नहीं है, सिर्फ व्हाइट लेबल और प्राइवेट लेबल वालों के लिए है।
अब बात करते हैं कि वाई हम लोग इसको यूज क्यों कर रहे हैं, हमें कौन सी ऐसी जरूरत पड़ी है कि हम 3PL companies को ही यूज करें। पहले नंबर पे फिजिकल अपीयरेंस। जैसा कि मैंने आप लोगों को पीछे बता दिया कि आप लोग उधर नहीं हो, आप लोगों को कोई भी इस तरह का बंदा नहीं है जो कि सर्विस प्रोवाइड करके दे। फिजिकल अपीयरेंस अपनी शो करवाने के लिए थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स को आपको यूज करना पड़ता है। अब ना तो आपके पास इतनी इन्वेस्टमेंट है कि आप अपना एक वेयर हाउस पहले खरीदो, उसके बाद अपनी टीम हायर करो जो कि ये सारे काम करेगी, समझ रहे हो ना। तो इसके लिए सिंपल से हमें इनको यूज करना पड़ता है। और सेकंड चीज की अगर मैं बात करूं तो आपकी शिपिंग जो है वो बहुत ज्यादा फास्ट हो जाती है। अब ये कैसे मैं आपको समझाता हूं। अब हमारी पिछली वीडियो में हम लोगों ने कवर किया था कि बेस्ट सप्लायर्स कौन से हैं इंटरनेशनल मार्केट के हिसाब से। अगर आप लोगों ने वीडियो मिस कर दिया तो don't worry, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जाके लाजमी देख लेना। अच्छा, उस वीडियो में मैंने आप लोगों को सप्लायर्स बताए थे। अब लेट से कि एक सीजे ड्रॉप शिपिंग है, वो सप्लायर मैंने बताया था, उसके साथ अगर आप ड्रॉप शिपिंग करते हो तो then क्या होता है कि आपको जो शिपिंग टाइम है वो 7 से 12 दिन या 14 दिन लग जाते हैं डिलीवरी करने में। तो कोई भी कस्टमर जो है वो इतना ज्यादा वेट नहीं करता। तो उसके लिए अगर आप थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स को यूज करोगे या आप लोग prep centers को यूज करोगे, वो क्या करेंगे, आपकी शिपिंग टाइम को बढ़ा देंगे। अब मान के चलो कि आपका जो भी डिस्ट्रीब्यूटर है, जो भी सप्लायर है, उससे आप लोगों ने चाइना से माल इंपोर्ट किया या जिधर से भी किया, आपने अपने 3PL service के पास माल रखवा लिया। अब वो क्या करेगा, आपकी डिलीवरी जो है 2 दिन में या 3 दिन में आपकी जो डिलीवरी है वो कर देगा, आपका शिपिंग टाइम इंक्रीज हो जाएगा। इससे होगा क्या, आपका बिजनेस की ग्रोथ जो है वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। चलिए मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल और देता हूँ। मान के चलते हैं आप लोग ने अली एक्सप्रेस के साथ ऑर्डर प्लेस किया है अपने कस्टमर को, और अली एक्सप्रेस से ऑर्डर जाते जाते आपके कस्टमर को अगर आप वाइट लेबल भी कर रहे हो या प्राइवेट लेबल या ड्रॉप शिपिंग भी कर रहे हो तो आपको कम से कम कोई 15-20 मतलब कि महीना तो लग ही जाता है पार्सल पहुंचे पहुंचे। मैं एक रफ आइडिया दे रहा हूं आपको। लेकिन अगर आप लोग 3PL use करते हो या आप लोग prep centers को यूज करते हो तो then आप लोगों का जो टाइम है, शिपिंग टाइम है, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि आपकी इन्वेंट्री पड़ी हुई है उनके पास, जैसे ही ऑर्डर आएगा वो 24 आवर्स के अंदर अंदर आपके कस्टमर को पार्सल डिलीवर कर देंगे। आपका शिपिंग टाइम क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। होप करता हूँ कि आप लोगों को ये चीज अंडरस्टैंड होगी होगी। और इससे हटकर अगर मैं बात करूं तो आप जब थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स को यूज करते हो वो आपकी रीपैकिंग करते हैं। मान के चलो आपने चाइना से कोई चीज मंगवाई, पाकिस्तान से मंगवाई, जिधर से भी मंगवाई, आपका डिस्ट्रीब्यूटर जिधर का भी है, वो आप लोग एक तो पैकिंग जो बाय डिफॉल्ट आ रही है वो तो आ रही है, लेकिन वो अपनी थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स जो है वो भी अपनी पैकिंग करेंगे, उनको रीपैक करेंगे, उसके ऊपर लेबलिंग करेंगे, अपने लेबल्स लगाएंगे आपकी कंपनी के जो भी हैं। उसके बाद वो आपके जो प्रोडक्ट है उसको आगे शिप करेंगे आपके कस्टमर को। तो ये चीजें हमें देखने को मिलती हैं, that's why हम यूज करते हैं थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स को या prep centers को। सो गाइस, अभी तक हम लोग सीख चुके हैं कि थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स क्या है, उसके बाद हमने उसको क्यों यूज करना है, और थर्ड नंबर पे हम लोग अब देखते हैं कि हम लोगों ने कौन सी ऐसी कंपनी है, हमें कैसे पता चलेगा, हमने उसमें कौन कौन सी ऐसी चीजें देखनी है जिससे हमें आइडिया हो कि यार ये कंपनी ठीक है, हम इसके साथ काम कर सकते हैं, कौन सी ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसमें। तो वो कुछ चीजें, कुछ पॉइंट्स मैंने नोट करके रखे हुए हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। आप लोगों ने सिंपल से उनको नोट डाउन कर लेना है, और अगर किसी कंपनी में वो सारी चीजें हैं या 4-5 पॉइंट्स भी हैं तो आप लोग उस कंपनी के साथ जा सकते हो। सो गाइस, हमारे पास जो पहला पॉइंट है वो है ट्रस्ट इशू।
आप लोगों ने पीस ऑफ माइंड देखना है अपना। आप जिस भी कंपनी के साथ काम कर रहे हो उसमें ये चीज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि देखो आपका जो ट्रस्ट लेवल है उसके साथ होना चाहिए। आपने अपनी प्रोडक्ट जो है वो उसको भिजवानी है, ये ना हो वो कंपनी ऐसी हो कल को वो आपकी प्रोडक्ट लीक करे और आगे मार्केट में बेचना शुरू कर दे, समझ रहे हो ना, आपकी प्रोडक्ट सैचुरेट हो जाए। क्योंकि आप लोगों की प्रोडक्ट जो है वो यूनिक होगी और आप ऐसी प्रोडक्ट सेल कर रहे होगे जो कि आप नहीं शो करवाना चाह रहे अगले बंदे को जो आप मार्केट में बेच रहे हो। तो इसके लिए आप लोगों को जरूरी है कि उस कंपनी के साथ काम करो जिसके साथ आपका ट्रस्ट लेवल बना रहे, ये ना हो कि कल को वो चीज कॉपी करके और आगे मार्केट में बेचने बैठ जाए। तो ये चीजें नहीं देखने को मिली। सेकंड नंबर पे आपने उस कंपनी में देखनी एक्सपर्टीज, कि भाई वो कंपनी जो है उसका एक्सपर्टीज लेवल क्या है, कितनी देर हो गया उस कंपनी को काम करते हुए, कोई नया प्लेटफॉर्म तो नहीं उठ के आ गया, ये ना हो हम उसके साथ काम करना शुरू करें कल को वो प्लेटफॉर्म ही निकल जाए। तो ये चीज नहीं होनी चाहिए। आप लोगों ने उसकी हिस्ट्री वगैरह, उसके डोमेन, सारी चीजें आप लोगों ने देख लेनी है, प्लेटफॉर्म कितना पुराना है, क्या चीज है, पूरी रिसर्च करके फिर आप लोगों ने उस प्लेटफॉर्म के साथ काम करना है। आगे चल के मैं आपको बताऊंगा, सारी चीजें बताऊंगा कैसे करनी है क्या नहीं करना, बस आप लोगों ने मेरे साथ जुड़े रहना है। थर्ड नंबर पे अगर मैं बात करूं तो वो आता है टेक्नोलॉजी और सॉफ्टवेयर्स, कि वो कंपनी किस टेक्नोलॉजी पे काम कर रही है और उनके पास कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स हैं। Because के जब आप उनके साथ काम करोगे तो चीजें ऑटोमेट होनी चाहिए, ये ना हो कि वो किसी थर्ड पार्टी बहुत पुराने सॉफ्टवेयर पर, पुरानी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हो, उसमें सारी चीजें मैनुअल होनी चाहिए, तो इस तरह का काम ना हो। आप लोगों ने ये चीज मेक श्योर करनी है कि वो जो कंपनी है उसमें टेक्नोलॉजी मतलब कि एडवांस हो और सेकंड नंबर पे सॉफ्टवेयर उनके अपडेटेड है, ऑटोमेटेड है, बस जस्ट ऑर्डर आया, शिप हो गया, सारी चीजें होगी, आपको कोई मतलब कि टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। चौथे नंबर पे देखो सप्लाई चेन, उनकी सप्लाई चेन कैसी है, मतलब कितना के टाइम लग रहा है, क्या हिसाब किताब है, कितना मतलब कि देर में डिलीवरी कर रहे हैं। Let's say कि आपके डिस्ट्रीब्यूटर से माल आया है तो आप लोग वो जब आपके 3PL company के पास आया है तो देखो वो आपको देखेंगे कि कितना माल आया है, कोई स्टॉक है, कोई चीज कम है, क्वांटिटी कम है, सारी चीजें वो किस तरीके से मैनेज करते हैं, कितना टाइम लेते हैं, आगे डिलीवरी का क्या रेशियो है, तो ये सारी चीजें आप लोगों ने देखनी है उस कंपनी में। और हमारे पास जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो है प्राइस का, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देखो पैसा सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज है। आप लोगों ने देखना है कि वो कंपनी कितना पैसा आपसे चार्ज कर रही है, आपके जो प्रोडक्ट्स हैं, आपके यूनिट्स हैं, उसके हिसाब से आपकी जो वेयर हाउसिंग है, उसके अलावा लेबलिंग है, रीपैकिंग है, बबल रैपिंग है, जो भी है उसके कितने पैसे चार्ज कर रहे हैं। तो आपको जिससे कम प्राइस ऑफर हो उस कंपनी के साथ आप लोगों ने जाना है जिसमें आप लोगों को प्राइस सबसे अफोर्डेबल देखने को मिले। और last but not the least, इधर मैं एक पॉइंट ऐड करता चलूं, कस्टमर फीडबैक। कस्टमर फीडबैक उनका आप लोगों ने देखना है कि यार इस कंपनी का फीडबैक क्या है। अगर कस्टमर अच्छे रिव्यूज दे रहे हैं, अच्छा फीडबैक दे रहे हैं, तो then आप उनके साथ जा सकते हो। अदरवाइज आप लोग देखो अगर इनका फीडबैक अच्छा नहीं है तो then समझ लेना कि कंपनी ऐसी है। तो होप करता हूँ ये सारी चीजें आप लोगों को समझ लगी होंगी, आप लोग इनको नोट कर लेना है। अब मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली लेके चलता हूँ अपनी लैपटॉप स्क्रीन पर, उधर मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन सी कंपनीज हैं किनके साथ आप काम कर सकते हो और अगर नहीं है तो आप लोगों ने फाइंड आउट कैसे करनी है अपने से, सारी चीजें मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूं। तो चलते हैं फिर लैपटॉप स्क्रीन पे। सो गाइस, इधर आप लोग जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हो, पहली वेबसाइट मैंने रखी है shopify की। Shopify ऑफिशियल जो है वो आप लोगों को फुलफिलमेंट की सर्विस देता है। वो कहता है कि scale your business with a fast, easy and affordable fulfilment. हम आपके लिए फुलफिलमेंट करेंगे। ऑफिशियली आप लोग इनके साथ काम कर सकते हो। नीचे आप लोग स्क्रॉल करोगे, इधर आपको ये सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी। आप लोग इनके थ्रू भी फास्टर डिलीवरी है और लॉन्च पार्टनर है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करोगे फास्ट डिलीवरी है, उसके बाद डाटा ड्रिवन नेटवर्क प्लानिंग है, फ्लेक्सिबल अफोर्डेबल डिलीवरी है। तो सारी चीजें आपको इधर ये देखो प्राइसिंग वगैरह सब कुछ देखने को मिलेगा। सिंपल से आप लोगों ने गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है और आपको सारी की सारी चीजें इधर देखने को मिल जाएंगी। ये ऑफिशियल है और आप लोग इनके साथ भी ये सर्विस ले सकते हो। अब सेकंड नंबर पे बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ जो मैंने रखी है वो है बीटर्स 3PL। अब ये जो वेबसाइट है ना, अगर आप uk में अपनी सर्विस लेना चाह रहे हो 3PL की या us में लेना चाह रहे हो यूनाइटेड स्टेट में, तो दोनों कंट्रीज में आप लोग इस वेबसाइट को यूज कर सकते हो। बहुत ट्रस्टेड है 100%, आप लोग आंखें बंद करके काम कर सकते हो। ऊपर आप इनकी सर्विसेज भी देख सकते हो। अगर आप लोग इधर देखो स्टोरी सर्विसेज है, FBA prep services है, FBM service है। अब ये FBA और FBM क्या है, अमेज़न वालों को तो ये चीज पता होगी। FBA का मतलब है फुलफिलमेंट बाय अमेज़न और FBM का मतलब होता है फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट। तो ये आप लोग मर्चेंट के थ्रू भी करवा सकते हो और अगर आपने अमेज़न के वेयर हाउसेज में अपनी प्रोडक्ट भिजवानी है तो वो भी आप इनके थ्रू करवा सकते हो। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हैं, आपको सारी सारी इधर इनकी डिटेल्स मिल जाएंगी देखने को। उसके अलावा इधर ये चेक करो, स्टोरी सर्विस दे रहे हैं, प्रेप सर्विस दे रहे हैं, FBM service दे रहे हैं जो मैंने आपको मर्चेंट वाली बताई, सप्लायर की सर्विस भी दे रहे हैं और अदर सर्विसेज भी ये आपको दे रहे हैं। कॉन्टैक्ट कैसे करना है, नीचे स्क्रॉल करके आओगे फुटर सेक्शन में इधर आपको इनका फोन नंबर मिल जाएगा। सिंपल से कॉल करो, सारी चीजें डिस्कस कर लो उनके साथ, रेट्स वगैरह। बाकी रेट्स आप लोगों ऊपर ये प्राइसिंग पे आओगे, uk प्राइस और यूएसए प्राइस आप लोग क्लिक करोगे तो आपको सारी की सारी प्राइसिंग जो है वो आइडिया हो जाएगा क्या है। आपको इनकी ईमेल मिल रही है, uk का इनका फिजिकल वेयर हाउस का एड्रेस मिल रहा है, यूएसए का भी एड्रेस मिल रहा है, आप लोगों को ये आइडिया हो जाएगा। इसके अलावा प्राइसिंग अगर uk की आप देखना चाह रहे हो, इधर आप लोग क्लिक करोगे तो आपको सारी की सारी डिटेल्स इधर मिल जाएंगी इस पेज के ऊपर। रिसीव, इंस्पेक्ट और रेडी टू शिप, ये सारी की सारी इनको प्राइस की डिटेल उन्होंने दी हुई है। आप इधर नीचे स्क्रॉल करोगे, इधर भी आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। इसके साथ बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ, वो है जम्बील। इसका नाम आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा, मैंने अपने स्लाइड्स वाली लिस्ट में भी इसको कवर किया था। अब ये जो वेबसाइट है ये आपको अलाउ करती है कि आप हमारे थ्रू 3PL की सर्विस मतलब कि दे सकते हो। मतलब कहने का कि आप इनके वेयर हाउस में प्रोडक्ट रखवाओ, ये आगे शिपमेंट भी करेंगे, सारा कुछ करेंगे। और दो मार्केट्स में ये अभी काम कर रही है, मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम भी। अगर आप uae Dubai की मार्केट में काम करना चाह रहे हो तब भी कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप लोग सऊदी अरेबिया में करना चाह रहे हो तो then आप लोग इसके साथ काम कर सकते हो। ये जम्बील है, इसके थ्रू भी आप लोग 3PL service ले सकते हो, प्रेप सेंटर की सर्विस ले सकते हो।
अब नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट वेबसाइट इधर है शिप बॉब। इधर आप लोग देख सकते हो the number 1 e commerce fulfilment solution आपको देखने को मिल रहा है। ऑर्डर फुलफिलमेंट भी करेंगे, इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी करेंगे, सारा कुछ करेंगे। ऊपर आप लोग देखो इनकी प्राइसिंग भी शो हो जाएंगी, प्रोडक्ट्स और इंटीग्रेशन, कस्टमर, सारा कुछ इधर आपको शो हो जाएगा। नीचे आप लोग देखो 99.96% क्या है ऑर्डर शिपिंग टाइम है इनका। उसके अलावा 99.95% जो है एक्यूरेसी रेट है। 50 प्लस फुलफिलमेंट इनके सेंटर्स हैं जो कि अक्रॉस 6 डिफरेंट कंट्रीज में काम कर रहे हैं। नंबर 1 फुलफिलमेंट सोल्यूशन है 2024 का। नीचे स्क्रॉल करोगे इधर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। जैसा कि अगर मैं बात करूं इधर ये चेक करो, ऊपर भी इधर आप देखो नॉर्थ अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम और ऑस्ट्रेलिया में सर्विसेज इनकी देखने को मिलेंगी। और इधर आप लोगों ने देखो US 35%, उसके अलावा 4 डिफरेंट स्टेट्स हैं जैसे कि CA, TX, FL and NY। नीचे स्क्रॉल करते हैं, सारी की सारी चीजें आप लोगों ने जैसे देख लेनी है। सर्विस प्रोवाइडर भी, नेटवर्क्स भी देख सकते हो, इधर फेडेक्स है, DHL है और भी काफी ज्यादा देखने को मिलेंगे। और आप लोगों ने जस्ट स्क्रॉल करना है और इनके साथ आप लोगों ने कॉन्टेक्ट करना है, लॉगिन करके आप लोगों ने इनसे सारी चीजें डिस्कस कर लेनी है। और इधर आप लोगों को अगर मैं दिखाऊं तो ये चेक करो 50 प्लस ग्लोबल लोकेशंस आपको इसमें देखने को मिल रही हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं, ये प्लेटफॉर्म जो है रेड स्टेज, ये जो प्लेटफॉर्म है इस पर आप लोग नीचे मैं स्क्रॉल करता हूँ, इस पर 3PL founded by e commerce operation. नीचे आते हैं, इधर आप लोग को देखें तो फुलफिलमेंट जो है डिलीवर्स your brands. और नीचे अगर हम मैं और स्क्रॉल करके आप लोगों को दिखाऊं, इधर आपको dock to stock in 2 business days, 2 business days में ये दे देते हैं। उसके बाद आप लोग pick pack accuracy on time shipment देखने को मिलती है। सारी डिटेल्स इधर दी गई हैं, आप लोगों ने रीड कर लेनी है। इनके आप लोगों को ऊपर नंबर भी शो हो रहा है, आपने जस्ट इनको कॉल कर लेनी है डायरेक्ट और इनसे सारी चीजें आप लोगों ने कॉल पे ही डिस्कस कर लेनी है। नीचे आप लोगों को इनकी लोकेशंस देखने को मिलती हैं। आप लोग देखो इधर 2 ही लोकेशंस है, मतलब ये जो वेबसाइट है ये US में काम कर रही है। और इसके अलावा नीचे आप लोग इधर ये चेक भी कर सकते हो, इनका ये चेक करो यूनाइटेड स्टेट उन्होंने लिखा हुआ है। अगर आप लोग यूनाइटेड स्टेट में 3PL service ढूंढ रहे हो तो आप लोग इनके साथ काम कर सकते हो। अब नेक्स्ट वेबसाइट जो है वो है शिप हीरो। ये वेबसाइट भी काफी अच्छी है, आप इनके थ्रू भी अपनी सर्विस वगैरह ले सकते हो। नीचे मैं स्क्रॉल करता हूँ, इसका शिपिंग एक्यूरेसी देख सकते हो, फास्टर शिपिंग है, उसके अलावा कॉस्ट है, उसके अलावा पिकिंग एफिशिएंसी है। मेन चीज़ है पैसा, आप लोगों ने पैसा देखना है कि कितना ये आपसे चार्ज कर रहे हैं। ऑर्डर्स एंड रिटर्न्स आप लोग इधर देख सकते हो, इन्वेंट्री मैनेजमेंट होगी आपकी, मोबाइल पिक एंड पैक है। उसके अलावा नीचे स्क्रॉल करते हैं रेट शॉपिंग है, उसके बाद नीचे रिपोर्ट्स है और ये सारी चीज़ें आपको इधर देखने को मिल रही हैं। आप लोगों ने सिंपल से इनसे कांटेक्ट करना है। और ये भी एक बहुत अच्छा सप्लायर है, इसका आपको मैं डैशबोर्ड भी ओपन करके दिखा देता हूँ। इधर मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है, तो इस तरीके से ये आपको डैशबोर्ड इनका शो होगा। आप लोग इधर अपना कनेक्ट स्टोर कर सकते हो। आप shopify है, एटसी पे काम करो, अमेज़न पे करो, ईबे पे करो, वालमार्ट, वू कॉमर्स, किसी भी प्लेटफॉर्म के साथ काम करो, आपने अपना स्टोर कनेक्ट करना है और नेक्स्ट अपना काम स्टार्ट कर देना है। ये आप लोगों को मैंने इस वेबसाइट का शो करवा दिया है शिप हीरो का।
अब नेक्स्ट, इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा वेबसाइट्स हैं, अगर आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताना शुरू कर दूंगा काफ़ी टाइम लग जाएगा। इधर मैंने एक वेबसाइट ओपन करके रखी हुई है selleressentials.com के नाम से, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोवाइड कर दिया है, आप लोग लाजमी से चेकआउट कर लेना। इधर आपको सारी की सारी प्रेप कंपनीज मिल रही हैं, आप लोगों को बहुत बहुत हाई लेवल की कंपनीज हैं। उसके साथ आप लोगों को लोकेशन देखने को मिल रही है कि किस किस लोकेशंस पे ये कंपनी जो है ऑपरेट कर रही हैं, उनका टाइम क्या है, 24 आवर्स है, 48 आवर्स है, सारा डिटेल्स इधर दी हुई है। टैक्स है, टैक्स फ्री है, ये टिक लगे हुए हैं आप देख सकते हो, होलसेल है, इंपोर्ट्स है। उसके अलावा ये सारी चीज़ें आप लोग इधर देखने को मिल जाएंगी। सिंपल से आप लोगों ने क्या करना है, स्क्रॉल करना है और इन कंपनीज में आपको देखो थर्ड पार्टी फुलफिलमेंट देखने को मिल रही है। अगर आपने अमेजोन FBM या प्रेप और शिप सर्विसेज लेनी है वो भी आपको देखने को मिल जाएंगी। उसके अलावा रिकमेंडेड अमेजोन सेलर्स प्राइस भी देखने को मिल जाएंगे। सिंपल है, आप लोगों ने इनको सर्चिंग करनी है, इनको ओपन करना है और इसको आप विजिट करो, देखो आपको जो बेटर लगे आप उसके साथ जा सकते हो। मैंने आप लोगों को एक बहुत लंबी लिस्ट प्रोवाइड कर दी है 3PL service providers की या prep centers की। अब आप में से काफ़ी लोग बोलेंगे कि यार उसामा भाई पीछे तो आप लोगों ने वो वेबसाइट्स बता दी हैं, वो तो चलो ठीक है, वो ट्रस्टेड है आप बोल रहे हो, लेकिन इनमें से हमें कैसे पता चलेगा कि ये ट्रस्टेड है, मैं इसके साथ काम करूँ या ना करूँ। बाकी आपने पॉइंट्स तो हमें बता दिए हैं पीछे कि यार ये पॉइंट्स आपने नोट कर लेने हैं। आप जिस भी कंपनी के साथ काम कर रहे हो आप देखो कि उनमें अगर ये पॉइंट्स हैं तो then आप उनके साथ काम कर सकते हो। अदरवाइज मुझे अब इससे बाहर से कैसा पता चलेगा ये कंपनी जो है ये बेस्ट है, ये कंपनी ठीक भी है या नहीं ठीक। तो चलिए मैं आपको वो भी बताता हूँ। पहले नंबर पे गूगल पे आओ, सिंपल से आप लोगों ने गूगल पे आके सर्च करना है प्रेप सेंटर USA लिख लो, uk लिख लो, canada लिख लो, जिधर भी लिख लो, आपको सारी की सारी लिस्ट मिल जाएंगी prep centers की। यहाँ मैं 3PL service की बात करूं, आप सिंपल इधर सर्च करो 3PL service USA, UK, Canada, जो मर्जी लिखो आपको नीचे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। लेकिन बात फिर उधर ही आगे खड़ी हो गई है कि ये हमें प्लेटफॉर्म तो मिल रहे हैं, हमें सप्लायर्स तो मिल रहे हैं, लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा कि यार ये ट्रस्टेड भी है कि नहीं, मैं इसके साथ काम करूं फ्यूचर में या ना करूं। तो इस चीज को फिक्स करने के लिए मैंने एक सोल्यूशन निकाला है। उसके लिए आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों ने जो भी सप्लायर है, आपका डिस्ट्रीब्यूटर है ना, मान के चलता हूं कि आप लोग माल जो है ना अपने सप्लायर से वो चाइना से मंगवा रहे हो, या मान के चलता हूँ आपका जो डिस्ट्रीब्यूटर है या सप्लायर जो है वो uk का ही है और आप uk में ही अपना कोई 3PL service ढूंढ रहे हो, तो वो आप कैसे फाइंड आउट करोगे, तो मैं आपको बताता हूँ। पहले नंबर पे इधर मैंने एक वेबसाइट ओपन की थी, कोई भी वेबसाइट उठा लेते हैं जस्ट आप लोग को एक एग्जांपल समझाने के लिए। इधर ये इनका ना यूएसए का एक वेयर हाउस का एड्रेस है, मैं वो उठा लेता हूँ, रेडी स्पेसीज वाला। इसको मैं इधर से कॉपी करूंगा और इधर मैं गूगल पे आ जाता हूँ और गूगल पे आके मैं इधर सर्च करता हूँ। कोई भी आप लोगों का जो भी आपका डिस्ट्रीब्यूटर है ना या सप्लायर है, उसका आप लोगों ने एड्रेस गूगल पे सर्च मारना है। जैसे आप लोग सर्च करोगे ना उसकी सारी डिटेल्स आपकी खुल जाएंगी, आपके सप्लायर की, आपके डिस्ट्रीब्यूटर की। आपने इधर डायरेक्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लोग डायरेक्शन पे क्लिक करोगे ना तो इस तरीके से डायरेक्शन ओपन हो जाएगी, मैप, गूगल मैप खुल जाएगा।
अब नीचे आप लोग इधर लेफ्ट साइड पे देखो, ये आपके डिस्ट्रीब्यूटर की, आपके सप्लायर की सारा एड्रेस शो हो रहा है। ऊपर आप लोगों ने your location में लिखना है 3PL services, या आप लोग लिख सकते हो प्रेप सेंटर, आपकी मर्जी है जो मर्जी लिख लो। अब मैंने जैसे 3PL services लिख के क्लिक किया है ना, तो इसने मुझे ये कुछ रिजल्ट्स दिखा दिए हैं। इसने मुझे बताया कि आपकी जो लोकेशन है ना, रेडी स्पेसेस का जो वेयर हाउस है, आपका डिस्ट्रीब्यूटर है, जो भी है, वो ये पड़ा हुआ है और उससे इतने मिनट की मुसाफत पर, मतलब कि 10 मिनट के एरिया के ऊपर एक 3PL service provider है। उसके आप लोग इधर से डिटेल भी ओपन करके देख सकते हो, सारी की सारी आपको इधर से डिटेल मिल जाएगी। अदरवाइज आप लोग उसको फिजिकली जाके भी विजिट कर सकते हो। अब ये तो मैंने आपको एक एग्जांपल दे दी है ना, आपके डिस्ट्रीब्यूटर के करीब करीब आपको 3PL service मिल जाएगी, या आप लोग इधर डिस्ट्रीब्यूटर की जगह अपनी लोकेशन भी डाल सकते हो। अब लेट से कि इधर मैं कोई और लोकेशन डालता हूँ, मैं दोबारा चलता हूँ उसी वेबसाइट के ऊपर और इधर से हम लोगों ने पहले USA का डाला था, अब मैं uk की उठा लेता हूँ। इधर से मैं इस एड्रेस को कर लूंगा पूरे को कॉपी। अब मान के चलो ये आपका एड्रेस है, आपकी लोकेशन का एड्रेस है, आपने इधर आना है और इस जगह पे आपने आके नीचे पेस्ट कर देना है। अब जैसे ही चेंज करोगे, ऊपर आप लोगों ने दोबारा से सर्च करना है, इसको मैं कर देता हूँ 3PL services दोबारा। तो इसने हमें ये सारी की सारी डिटेल्स उसकी ओपन करके दिखा दी है प्रेप सेंटर की, कि ये प्रेप सेंटर जो है वो 1 घंटा 27 मिनट आपसे दूर है और उसकी सारी की सारी ये डिटेल्स हैं। आप इधर क्लिक करके सारी चीजें आप लोग इधर से विजिट करके देख सकते हो। सो होप करता हूँ आप लोगों को सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी कि आप लोगों ने अपनी लोकेशन अपने डिस्ट्रीब्यूटर के पास या अपने सप्लायर के पास किस तरीके से prep centers या 3PL service provider find करने हैं। आप उनको फिजिकली जाके भी विजिट कर सकते हो, आप उससे जाके सारी चीजें कॉन्टेक्ट करके सारी डिटेल्स में ले लो कि भाई क्या आपकी चार्जेस होंगे, क्या चीजें होंगी। जो पॉइंट्स मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताए थे, आप लोगों ने वो सारे के सारे उनसे क्लियर करके then आप लोगों ने उनके साथ काम स्टार्ट करना है। होप करता हूँ कि आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ लगी होगी। किसी चीज़ की समझ ना लगे तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, कमेंट करके पूछ सकते हो। मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट लेक्चर में। आज के इतना ही, अल्लाह हाफिज़।